दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे को बजाएं ऑल प्रेस करें ताकि आप देख सकें। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। दोस्तों आज की बड़ी खबर में हम आपको बताएंगे कि आपके गांव या शहर के स्कूल कॉलेज कब से खुलने जा रहे हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि कोरोना महामारी के कारण देश के सभी स्कूल कॉलेज 25 मार्च से पहले ही बंद कर दिए गए थे। आज सब लोगों के ज़बान पर सभी के मन में एक ही सवाल है, आखिर बच्चों के स्कूल कॉलेज कब से खुलेंगे। आप सब जानते हैं कि 31 मई तक लॉकडाउन की अवधि को बढ़ा दिया गया है। कुछ राज्यों ने लॉकडाउन बढ़ाने की इच्छा जाहिर की, कुछ ने नहीं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि बच्चों के स्कूल कॉलेज जाना कब से शुरू करेंगे। दोस्तों पूरी वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें। 17 मई को तीसरे फेज का लॉकडाउन ख़त्म होने के साथ ही छात्रों और पेरेंट्स की नज़रें इस बात पर टिक गईं कि अब स्कूल व कॉलेज खुलेंगे या ऑनलाइन एजुकेशन ही जारी रहेगी। कोई क्यों क्योंकि कुछ दिन पहले तक ऐसी बातें बार बार आ रही थीं कि हमें कोविड नाइन्टीन के साथ ही रहने की आदत डालनी होगी। शनिवार को हरियाणा के उप मुख्यमंत्री ने कहा कि वो 17 मई के बाद से स्कूलों को खोले जाने का समर्थन करते हैं। उन्होंने तो फ्लाइट्स को भी चलाने का सपोर्ट किया। इसके पहले भी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कह चुके हैं, हमें कोरोना वायरस के साथ ही रहने की आदत डालनी होगी। डब्ल्यू एच ओ के विचार भी कुछ ऐसे ही हैं। बता दें कि कोरोना वायरस महामारी की वजह से पूरी दुनिया में अब तक लगभग अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं, जबकि तीन ला, तीन लाख से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। इसी तरह भारत में अब तक एक लाख से ज़्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं और तीन हज़ार से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है। भारत में लॉकडाउन को फिर से चौथे फेज में इकतीस मई तक बढ़ाने का फैसला किया गया है। इससे संबंधित जारी गाइडलाइंस में ये भी साफ कर दिया गया है कि सभी स्कूल कॉलेज नहीं खोले जाएंगे। इसका ये भी मतलब हुआ कि फ़िलहाल ऑनलाइन शिक्षा ही जारी रहेगी। रविवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ये भी कई टीवी रेडियो के साथ ही डिजिटल मोड में एजुकेशन देने की बात कहकर इस बात की तस्दीक की थी। हालांकि कुछ दिन पहले टीचर्स से लाइव सेशन के दौरान बात करते हुए मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने साफ किया कि इन की एनसीईआरटी के साथ मिलकर मंत्रालय इस बात पर विचार कर रहा है कि स्कूलों को खोला जाए। फिलहाल यही मानना मानकर चलना चाहिए कि 31 मई तक तो स्कूल नहीं खुलेंगे। आगे अगर सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल सरकार रख पाती है तो स्कूलों को खोला जा सकता है।